हेलो दोस्तों, मैं tapan कुमार आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल helping tapan को। दोस्तों यहां पे RPF का रिक्रूटमेंट आ चुका है, देख सकते हो। एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में 19 तारीख से 25 मई में बीच में जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ आया है उसी के अंदर है, पेज नंबर 8 में यहाँ पे देख सकते हो। और इंडियन Railway के तरफ से निकल के आ रहा है, ministry of railway employment notice number यहाँ पे देख सकते हो, constable oblique RPF -01/2018 इसका एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों इसका सिलेक्शन प्रोसीड्योर, Qualification क्या रहेगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में जो क्या करेंगे उन लोगों ने क्या टेस्ट करेंगे, वो सारे इन्फॉर्मेशन दे दूंगा दोस्तों। आपको कैसे अप्लाई करना है ये सारे इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूंगा, आप अगर हमारे चैनल पर नया हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए ताकि हमारे Railway का हर अपडेट आपके पास पहुंच सके। हर मिनट का Railway रिलेटेड, इसरो, DRDO, कई सारे गवर्नमेंट जॉब के रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन आपके पास पहला नोटिफिकेशन हो जाएगा। तो इसीलिए रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और इससे नीचे मैं वीडियो बना चुका हूं, दो वीडियो बनाया था, उसका डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दे दिया हूं डिस्क्रिप्शन में, वो जाके देख सकते हो। RPF का इंडिविजुअली Zone wise vacancy जो था, Zone wise वो मैंने दे दिया हूँ, जाके वो वीडियो को ज़रूर देख लीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसका जो एप्लीकेशन शुरू होने वाला है यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, 1 जून से शुरू होने वाला है और लास्ट डेट रखा गया है 30 जून। तो आपको लगभग एक महीना यहाँ पे मिल जाएगा एप्लीकेशन डालने के लिए दोस्तों, देख सकते हो। और टेंटेटिव एग्जाम शेड्यूल रखा गया है सितंबर और अक्टूबर के अंदर। तो उसके बाद हम देख लेंगे how to apply और आपको Eligibility criteria क्या क्या होगा। ये जो Zone wise मैंने एक वीडियो बना चुका हूँ, Zone wise vacancy कितना कितना है, तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उसको जाके आप देख सकते हो Zone wise vacancy. उसके बाद आप बात कर लेंगे आपकी जो Eligibility criteria क्या क्या रखा गया है, आपको हाइट कितना होना चाहिए और आपकी वेट कितना होना चाहिए, वो सब देख लेंगे। दोस्तों यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बात करें तो सिलेक्शन यहाँ पे जो है होगा वो दो टाइप का होगा। यहाँ पे रिक्रूटमेंट प्रोसीड्योर यहाँ पे देख सकते हो। रिक्रूटमेंट प्रोसीड्योर में आपको 4 स्टेज दे के जाना पड़ेगा। 4 पहले तो आपको CBT होगा, यहाँ पे फेज 1 में देख सकते हो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पहले होगा, वो भी आपको 15 लैंग्वेज में होगा, देख सकते हो आप इतने लैंग्वेज में होगा, उड़िया, बंगाली, गुजराती, मराठी, कन्नड़ा, तेलुगु, तमिली, ये सारे लैंग्वेज है, आप इसको देख सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे CBT अगर आप क्लियर कर रहे हो, उसके बाद CBT में जो होगा और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा वो आपकी CCTV अंदर पूरा कवर किया जाएगा। जो भी एग्जाम हॉल होगा वो कवर होगा पूरा CCTV और बायोमेट्रिक सिस्टम में दिया जाएगा। इस बार बहुत स्ट्रिक्ट करा गया है।
इस बार दोस्तों बहुत ही स्ट्रिक्ट हुआ है जो RPF का vacancy निकल के आया है। और दोस्तों यहाँ पे it will necessary to obtain 35% mark, ये जनरल OBC के लिए 35% और 30% SC ST के लिए to qualify on CBT। CBT qualify करने के लिए आपको 30 से 35% आपको मार्क रखना पड़ेगा। उसके बाद अगर आप फर्स्ट स्टेज CBT clear कर रहे हो, फर्स्ट स्टेज CBT में क्या होगा तो एग्ज़ाम ड्यूरेशन आपको 90 मिनट रहेगा। आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा क्वालिटी ख़राब है, फिर भी आप मेरा आवाज़ सुन सकते हो, आवाज़ से थोड़ा अंदाज़ लगा लीजिए। मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे टोटल ड्यूरेशन आपको 90 मिनट रहेगा और टोटल क्वेश्चन 120 क्वेश्चन आपको रहेगा 1.5 आवर के अंदर। तो आप उसी हिसाब में तैयारी कीजिए। इसके बाद आप SYLLABUS भी दे सकते हो, मैं इसके अगले वीडियो में एक स्पेशली वीडियो बना दूंगा आपके SYLLABUS को लेके। तो SYLLABUS क्या क्या आएगा, कौन सा चैप्टर से कितना आएगा, सारे इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। अगर आप रिटर्न क्लियर कर रहे हो जो 30% और 35% क्लियर कर रहे हो, उसके बाद आप फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए एलिजिबल हो जाओगी। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट PET, तो इसमें क्या करा जाएगा, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में आपको रनिंग करा जाएगा, लॉन्ग जंप होगा और हाई जंप होगा। रनिंग में मेल के लिए अलग है, फीमेल के लिए अलग है। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए 5 मिनट और 45 सेकेंड के अंदर आपको कवर करना पड़ेगा कितना, 1600 मीटर। 1600 मीटर आपको कवर करना पड़ेगा 5 मिनट 45 सेकेंड के अंदर। और फीमेल के लिए वो बात करें तो यहाँ पे 3 मिनट 40 सेकेंड में 800 मीटर उन लोगों ने कवर करना चाहिए। तो उसके बाद हम लॉन्ग जंप के बात करें तो यहाँ पे 14 फीट, 14 फीट आपको मेल में आएगा और लॉन्ग जंप का फीमेल जो है वो 9 फीट आप अगर क्वालिफाई कर रहे हो तो आप PET qualify कर जाओगी। तो हाई जंप में बोले तो हाई जंप में 4 फीट आप मेल कैंडिडेट के लिए 4 फीट है, फीमेल कैंडिडेट के लिए 3 फीट है। ये एलिजिबिलिटी इतना मिनिमम होना चाहिए, उसके ऊपर हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो यहाँ पे नोट्स लिखा गया है, यहाँ पे मेरिट वाइज यहाँ पे जितना भी आपकी एलिजिबिलिटी, मतलब आपको इतना 1600 मीटर 5 मिनट के अंदर आप रनिंग कर रहे हो तो आप एलिजिबल हो जाओगी आगे नेक्स्ट स्टेज में। फिर भी यहाँ पे जितना कैंडिडेट ये लोग लेना है तो वो टॉप साइड से उतना कैंडिडेट ये लोग ले लेंगे। फिर आप अगर PET qualify कर रहे हो, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट क्वालिफाई कर रहे हो, तो आप वहाँ पे फेज़ 3 में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या डॉक्यूमेंट चाहिए उसके बाद एक वीडियो भी बना दूंगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। उसके साथ साथ आपको जो ग्रेस मार्क होगा NCC और स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट वाइज आपको ग्रेस मार्क भी दिया जाएगा। इसी के अंदर जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के अंदर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्लियर हो रहा है तो उसके बाद आप एलिजिबल हो जाओगे ज्वाइनिंग। उसके बाद वेरिफिकेशन कुछ रखा जाएगा। तो आप ये था रिक्रूटमेंट प्रोसेस। ये ऑनलाइन शुरू होने वाला है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो आप 1 जून से ये ऑनलाइन शुरू होने वाला है। इसका Qualification के बात करें तो आपको ओनली 10th eligibility है। तो आप अगर SSC या मैट्रिक के Qualification है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। और एज के बात करें तो 18 से 25 ईयर आपको होना चाहिए। 18 से 25 ईयर तक आप अप्लाई कर सकते हो, पर 25 ईयर से ज़्यादा आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। उसके बाद हम फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट जो PET में करा जाता है, PET के बाद PMT मतलब physical measurement test. Physical measurement test का जो क्राइटेरिया होता है इसी के फुलफिल हो रहा है तो इसको अप्लाई कीजिए, नहीं तो फिर अप्लाई करने का कोई फ़ायदा नहीं। यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट में क्या होगा कि हाइट और चेस्ट मेजर करा जाएगा। हाइट कितना रखा जाएगा यहाँ पे अनरिजर्व और OBC male candidate के लिए 165 है और फीमेल कैंडिडेट के लिए 157 है, तो हाइट रखा जाएगा। फिर चेस्ट है क्या है, ऑन एक्सपेंडेड 80 सेंटीमीटर रखा जाएगा अनरिजर्व और OBC के लिए ये रखा जाएगा। फिर एक्सपेंडेड जो है फुला के, छाती फुला के 85 होना चाहिए। SC ST के लिए हाइट रखा गया है 160 है और फीमेल कैंडिडेट के लिए 152 रखा गया है। और ऑन एक्सपेंडेड क्या है 76.2 है और एक्सपेंडेड जो है फूला हुआ छाती वो आपको 81.2 होना चाहिए। तो ये फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट हो गया। उसके बाद आप अगर एज का रिलैक्सेशन लेना चाहते हो तो एज का रिलैक्सेशन भी ले सकते हो। SC ST के लिए 5 ईयर एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा और OBC के लिए 3 ईयर एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। उसके हिसाब में और भी जो सेंट्रल गवर्नमेंट ये सारे उन लोगों को भी आप एज रिलैक्सेशन ले सकते हो, उसका सर्टिफिकेट्स चाहिए। उसके बाद दोस्तों आप एप्लीकेशन फ़ी के बात करें तो यहाँ पे टोटल आपको 500 रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी लग जाएगा। और एप्लीकेशन फ़ी लगने के बाद आप अगर CBT दे रहे हो तो आपको 400 रुपया रिफ़ंड कर दिया जाएगा। ओनली 100 रुपीज़ वो लोग लेंगे। अगर आप CBT दे रहे हो तो आपको 400 रुपया रिफ़ंड कर दिया जाएगा। और SC ST candidate के लिए 250 रुपया लग रहा है एप्लीकेशन फ़ी। अगर आप CBT दे रहे हो, क्लियर नहीं, ओनली CBT exam दे रहे हो तो आपको वहाँ पे 250 रुपया भी वो रिफ़ंड कर देंगे। ये था दोस्तों छोटा सा इन्फॉर्मेशन वो यहाँ पे ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ गया और ओरिजिनल PDF जब आ जाएगा उसको लेके मैं बहुत सारा वीडियो बनाने वाला हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। अभी तक दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हमारे अपडेट वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन हो सके और आप लोग इसका फ़ायदा ले सको। क्योंकि मैं यहाँ पे कई सारा Railway का गवर्नमेंट जॉब रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ। और दोस्तों फ़िलहाल आपको भी पता होगा मैं भी इसरो में नौकरी करता हूँ, तो इसलिए रिक्वेस्ट करूँगा कितना स्ट्रगल होता है एक एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए। आप सबको मैं पूरा इन्फॉर्मेशन दूंगा जो मुझे नहीं मिला था, तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, जय हिंद।